नमस्ते एंजिनियरिंग मेथेमेटिक्स परना बिजा लेक्चर मान तमारूं स्वागत छे अने आजे आपने सरेराश मीन वेल्यू थियर्मनी चर्चा करिशूं तो चालो आपने आवरी लेवामा आवेल कोंसेप्ट जोईए आपने लाग्रेंज मीन वेल्यू थियर्मनी चर्चा करिशूं एक खूब जा महत्वपूर्ण ख्याल जे अगावना लेक्चर नुम विस्तराण चे ज्यां अमे रोलेना थियर्मनो अभ्यास करियो छे अने बिजो एक सामान्य मीन वेल्यू थियर्म अथवा कोशी मीन वेल्यू थियर्म छे जेनी चर्चा आजना लेक्चर मान पन करवामा आवशे तेथी मने पहलाना लेक्चर मान थी जे याद करवादो जो कोई फंक्षन एफ, क्लोजड इंटर्वल मान सतत होई तो अबी, अने ओपन इंटर्वल मान डिफर्नशीयबल होई अबी अने, अने बी पोईंट पर फंक्षन वेल्यू होई तेथी, इंटर्वल ना अंतीम पोईंट समान छे पची ओपन इंटर्वल मान एक्जिस्ट ए नमबर सी एक्सजिस्ट छे भी एवों के डेरिवेटीवा पोईंट पर अद्रुश्य थाई जाई छे जियोमेट्रिकल इंटर्प्रिटेश्ट ना आक्रुती थी एटलूंज अस्पष्ट छे अमारी पासे एक फंक्षन एफ छे जे सतत अने अलग छे अने फंक्षन वेल्यू ए अने बी बनने समान छे पची अहीं गे पोईंट सी एक्जिस्ट छे जान टेन जेंट एक्स एक्सिस नी पेरलल छे हवे लाग्रेंज मिन वेल्यू थीयरम पर आवी ने आपणी पासे फंक्षन इफ छे जे रोलना थीयरम नी सीमिलर अगावनी परिस्थितियो जेवूंज सतत छे अने ओपन इंटर्वल मान अलग छे एबी 3G कंडिशन ज्यांग फंक्षन बे अंतीम पोईंट पर समान हतुं अहीं जरूरी न थी तेथी ते वदू जनरल अने ओच्छूं प्रती बंदिच छे अने ते किस समांग फरिथी ओपन इंटर्वल ए मां ओच्छा मां ओच्छूंगे नंबर सी एक्जिस्ट मान छे भी जेम के आ कोशंट अहीं एफ भी बादबाकी एफ ए ओवर भी माइनस है ए पोईंट सी पर डेरिवेटी विक्वल छे ओ चालो सव पहलूं आ, लाग रेंज मिन वेल्यू थियरम ना जियोमेट्रिकल इंटर्प्रिटेशन नी चर्चा करिए जो आपनी पासे कोई फांक्षन छे जे अमुक इंटर्वल मां सतत अने अलब छे, ए बी, अने पची चालो जोईए कि आ कोशंट शूंग छे तेथी जो आपने आ बे बिंदु ओने जोडिये ए पर एफ अने बी पर एफ तो पची आपने आ रेखा सेगमेंट मले छे तो आ रेखा सेगमेंटनो स्लोप शूंग छे चालो कंप्यूट करिये आ किस सामांग, जो हूंग आ त्रिकोण अहीं दोरिश अहीं नी उंचाई एफ बी हशे कारण के अहीं थी आ पोइंट सुधी नूं अंतर एफ बी छे अने आ पोइंट थी आ बिंदु सुधी नूं अंतर एफ बे छे एफ बी माइनस एफ बे आ त्रिकोण नी उम्चाई अने अहीं नो आधार छे. B-A छे कारण के आ पोइंट सुधी B छे अने आ पोइंट सुधी अहीं आ पोइंट नुन संकलन छे. A-F-A अहीं आ संदर्भो B-A छे अने आ एक F-B-F-A छे. अने तेथी आ भाग अहीं F-B ओचा F-A जो B ओचा होए तो आ पर्पेंडिक्यूलर डिवाइडेड बाइस्पेस आ खुणों टेंजन्ट हशे. तेथी मुल्बुत रिते आ एक्स्प्रेशन अहीं F-B-F-A जो B-A होए. छे. आनो स्लोप रेखा सेगमेंट जेना द्वारा अमें दोरियों छे. आ बे अन्तिम पोईंट पूर्ण करवा. करवा. अने हवे आ थियरम शों कहे छे के आ F-C बराबर हशे. तेथी स्लोप डोमेन मां अमुक पोईंट A to B जियोमेट्रिकल अर्थ A छे के त्या हशे. आ खासमान ओचामां ओचूंग एक टेंजन्ट जो आपने आत्रन टेंजन्ट सजोई शकीए. जे आ रेखा सेगमेंट नी पेरलल छे. आ लागरेंज मिन वेल्यू थियरम कहे छे के ओचामां ओचूंग एक पोईंट हशे ज्यांग. टेंजन्ट आ रेखा सेगमेंट साथे पेरलल हशे आ बे पोईंट्स. कर्वना अंतिम बिन्दूओ. तेथी मैं अहीं बिजा शब्दों मां लख्यों छे, तेम ओचामां ओचूंग एक टेंजन्ट छे. आ इंटर्वल मांजे पेरलल छे. रेखा सेगमेंट मांग जे कर्वना अंतिम बिन्दूओ मांथी पसार थाई छे. जो आपने आ फंक्षन ने कंसिडर करिये तो प्रूफ खुब सरड़ छे. फाई एक्स ए एफ एक्स माइनस एफ बी माइनस एफ ए ओवर बी माइनस ए अने एक्स. तेथी जो तमें आ फंक्षन पर नजी कती नजर नाखो. ते मुडबूत रिते बे फंक्षन एफ एक्स अने माइनस केटला कॉंस्टन्ट टाइमस एक्स नो तफावत छे. जो एफ ए एक्स एंटर्वल एबी मांग सतत होय अने ओपन इंटर्वल मां एबी अलग छे. आम आना सेटिंग माटे फंक्षन पूर्ण थयों छे काराण के जो तमें अहीं कंप्यूट करो उदाहरां तरीके 5 पर पोइंट ए अने पोइंट बी पर 5 पची आपने समझी शूं के आ बे वेल्यू समान छे. तेथी 5 पर ए ए ए ए एफ सिवाई बिजूं कशूं न थी. माइनस ए फए अने डिवाइड बाई आ भी माइनस ए अने पोइंट ए तेथी अहीं गेहशे. तेथी जो आहूं सरण बनावूं तो आ भी ए फए माइनस ए ए फए अने पची माइनस ए ए ए फबी अने माइनस ए ए ए फए अने आ डिवाइड बाई बी माइनस से तेथी आ ए ए ए ए ए रद थई जशे अने पची आपणने भी ए ए फए माइनस ए ए ए फबी ओवर बी माइनस से मरशे अने हवे जो हूं अहीं ए फबी compute करूं, तेथी अहिंग तमारी पासे पची FB माइनस छे, आ कोशंट FB माइनस F है, अने आ डिवाइड़ बाई B माइनस है, अने पची अहिं B, तेथी जो हूं हवे सरण बनावूं तो आ FB FB, माइनस ये FB, माइनस B FB, अने प्लस B F A, डिवाइड़ बाई आ B माइनस है, आ किस सामांगा B FB, केंसल थाई छे, अने आपणने B F A माइनस A F B ओवर B माइनस A मडे छे, प्रारम भी किस सामांग पण आपणने B मलियों, F A माइनस A F B ओवर B माइनस A, तेथी फंक्षन A अने B पर समान वेल्यू लाई रहियों छे, अने जो आपणे फरिथी याद करिये तो कंडिशन हती, कंटिन्यूइटी अने डिफरेंशियेबलिटी सिवाए रोलना थियरम माटे, फंक्षन होवूं जोईए, B अन्तिम बिन्दूओ पर समान वेल्यू होवूं, आक इस सामांग आ फंक्षन F रोलना थियरम नी तमाम कंडिशन ने संतुष्ट करे छे, अने तेथी आपणे आ फंक्षन 5 X पर रोलना थियरम ने लागू करी शकिये छिए, तो शूम करशे, हवे जो आपने डेरिवेटिव अहिंग लई जैए तो अमने 5 प्राइम X आपो, X माइनस ना डेरिवेटिव इक्वल छे, आ एक कोंस्टन्ट छे, अहीं एफ भी माइनस वेफ है, अने आ बी माइनस वे द्वारा डिवाइडेड, अने X नूम डेरिवेटिव एक हशे, अने रोल्स नो थियरम कहे छे के त्यां एक पोईंट हशे, जां फंक्षन हशे, फंक्षन नुम डेरिवेटिव शुन्य हशे, आ किस्सामा हवे, जो आपने रोल्स ना थियरम नो उप्योग करिये, पची 5 प्राइम सी शुन्य हशे, अने इंटर्वल ना सी माटे ओपन इंटर्वल मां केटला के बी, अने जे चोकस पने सुचवे छे के आ शुन्य छे, अने ते लाग्रेंज मिन वेल्यू थियरम छे के एफ प्राइम सी एफ बी माइनस एफ ओवर बी माइनस इक्वल हशे, ए शुन्य बराबर छे, आ फंक्षन नुम निर्माने साबित करवा माटे महत्वपूर्ण हतुं, के ल लाग्रेंज मिन वेल्यू थियरमनुम इचित परिणाम मल्यूं, तेथी बिजुमिक छे जे सामान्य रिते मिन वेल्यू थियरम छे, जे छे जेने कोशी मिन वेल्यू थियरम पण कहवामा आवे छे तेथी अहीं आपने एक ने बदले बे फंक्षन कंसिडर करीशूं तेथी जो fx अने gx बे फंक्षन छे closed interval मान सतत b अने अलग करी शकाए तेवूं open interval a b अने g पर bg condition छे के g प्राइम जीनूम डेरिवेटिव क्या अन्य अद्रुष्य थतों न थी interval नी अंदर पची open interval मान एक point c exist करे छे जे a b एवूं छे आ कोशन्ट अहीं fb-fi over gb-ga is equal to point c पर आ f अने जीना डेरिवेटिव नो रेशियो छे proof a फरिथी lagrange mean value theorem ना अगावन प्रुफ समान जचे अने आ किस सामांग अमें आ function set करिये छे अथवा एवी रिते function व्याख्याइत करिये छे के आ 5x is equal to fx minus fi minus a quotient जे आना परिणाम मां आवशे कोशी mean value theorem अने gx minus g ये द्वारा multiply करो तेथी फरिथी f अने g पचिनी similar दलील तेओ closed interval मान सतत अने open interval मान एभी मांग अलग करी शकाए तेवी छे तो 5 आपेला intervals मांग पण अलग अने सतत छे तदू परांत जो आपने अहीं जोईये के शोंग छे 5 परे तेज अहीं माइनस एफ आ शोंग छे अने g minus g ये पण शोंग छे तेथी बदूंग शोंग शोंग छे तेथी phi a शोंग छे अने phi b j f b minus f a छे अने g b minus g ये तेथी आ g b minus g ये आ g b minus g ये साथे केंसल थशे अने पची आपने f b minus f a minus a f b minus f a मडशे जे फरी थी 0 छे तेथी आ किस सामा phi a 0 छे अने phi b 0 छे अने phi roll ना थियर्म नी बदी शर्तों ने संतुष्ट करे छे अने तेथी आपने आ फंक्षन phi x पर roll थियर्म लागू करी शकी ये छे ए तेथी roll थियर्म ने लागू करवो परंतु ते पहला नहीं एक पोईंट छे के आपने कहेवूं पडशे के आ फाइव सारी रिते व्याख्याईत छे काराण के आ जी बी माइनस जी ए मांगना जवूं जोई है शुन्य एटले के जी बी जी ए इक्वल नहोवूं जोई है प्रश्ण एचे जी बी जी ए इक्वल केम नहोई शके आपने आ कोशी मिन वेल्यू थियर्म नी ए धारणाव मां सीधो आवो प्रतिबंद मुक्यों नथी पन फरिथी एक वधारानी कंडिशन हती के जी प्राईम एक्स इंटर्वल नी अंदर क्यानी अद्रुश्य न थाए आम जो आ जी बी इज एक्वल टू जी ए होई आ किस सामा आपने फरिथी लागू करी शकीए छिए फंक्शन जी मांग रोल थियर्म जी कहेशे के ओपन इंटर्वल मान एक पोइंट सी हशे जान डेरिवेटिव अद्रुश्य थाई जशे परन्तु थियर्म ना असंप्शन मुझब जी प्राईम ना इंटर्वल नी अंदर क्यानी अद्रुश्य था तो न थी ते थी आ इक्वल न होई शके तेथी त्या हशे क्यारे एवी परिस्थिती नहीं होई के आ जी बी जी ए इक्वल थाई जशे अने आ इंफिनिटी बनी जशे तेथी फंक्शन ने सारी रिते व्याख्याईत करवा मां आवे छे फंक्शन डिफरेंशियेबल छे ते सतत छे अने जी बी फाई ए फाई बी इक्वल छे तेथी रोल ना थियर्म नी बदी शर्तो आ फंक्शन फाई एक्स माटे संतुष्ट छे तेथी जो आपने हवे फंक्शन मांग रोल थियर्म ने लागू करिशूं तो अमने बराबर परिणाम मलशे जे अहीं आपवा मां आवियूं छे कारण के फाई प्राईम एक्स एफनूं डेरिवेटिव हशे अने पछी आ इक्सप्रेशन अने जीनूं डेरिवेटिव फरिथी माइनस करता अहीं कॉंस्टंट छे तो आ फरिथी शों हशे तो चालो हूं फक्त आ पोईंट एजावू तेथी 5 प्राईम एक्स हशे एफ प्राईम एक्स आ शुन्यने माइनस करता अगा भाग ही एफ भी माइनस आ एफ ए उपर जी बी आ जी ये ने माइनस करो अने पचि आ जी प्राईम एक्स अने रोल ठीयरं कहे चे के पोईंट एक्स पर सी इक्वल छे आ शुन्य इक्वल छे तो पचि आपने शों मेड़विश्यू फाई प्राइम सी अने आ जी प्राइम सी द्वारा विभाजित आ एफबी माइनस लेफ़ए ओवर आ जी बी अने माइनस जी ए इक्वल छे ते कोशी मिन वेल्यू थियरम अत्वा सामान्य मिन वेल्यू थियरम छे जो आपने हवे जियो मेट्रिकल अर्थ अत्वा आ कोशी मिन वेल्यू थियरम नी चर्चा करिये तेथी अहीं हवे आपने आ पेरामेट्रिक करवने कंसिडर करिये जे एक्स द्वारा आपवामा आवे छे ते जी टी इक्वल छे जी ए त्यां आपेल फंक्षन छे परन्तु में आ पेरामेटर टी रजु करियों छे जे सामान्य रिते पेरामेट्रिक करव माटे वपराय छे अने वाया आपी जा फंक्षन एफ टी अने टी थी इक्वल छे ए थी बी सुधी आ क्लोज इंटर्वल माम बदलाय छे तेथी आ पेरामेट्रिक करव तमे टी ना वेल्यू ने अलग करीने शोधी शको छो जो उदाहरान तरीके T is equal to A होए तो आपनी पासे अहिंग X coordinate जी ए अने वाया को ओर्डिनेट FA आ पोइंट नो छे तेथी आ पोइंट जी AFA छे अने पची जो आपने T बदलिये करीए तो आपने मुडबुत रिते आ कर्व पर आगळ वदीशुन तमे आ कर्वने शोधी शकषो अने ज्यांग सुधी आपने अहिंग अन्तीम पोइंट सुधी न पहुंचिये त्यांग सुधी T equal B नथी JGB FB द्वारा आपवामा आवे छे हवे जियोमेट्रिकल अर्थाई आगाउना लागरेंज मिन वेल्यू थियरम जेवो जचे जो आपने आर एखा सेगमेंट द्वारा आ बे पोइंट मान जोडाईए तो आ थियरम कहे छे तेथी आव बधामान थी सौथी पहेलूंग आर एखा सेगमेंटनो स्लोप आ FB-FI ओवर GB-GA द्वारा आपवामा आवे छे आज आर्गियूमेंटने कारणे जे आपने अगाव चर्चा करी ते कारणे उन्चाई FB-FI हशे अने आ त्रिकोन नो आधार GB-GA हशे तेथी आ रखा सेगमेंटनो स्लोप छे अने पची अहीं राइट हेंड साइड कहे छे के आ करव पर ओचामा ओचूंग एक पोइंट हशे जान टेंजन्ट भाग आ रेखानी पेरलल हशे तेथी जो तमें नजीक थी जूओ तो आ F'C over G'C ए कोई पोइंट पर टेंजन्ट रेखाना स्लोप CY बिजूं कशूं नथी, कारण के स्लोपनी गणतरी करवा मां आवशे कारण के अहीं कोईक पोइंट डी y over dx पेरामेट्रिक करव माटे इकवल छे तेथी आ डी y over dt हशे अने dx over dt अथवा y प्राइम टी द्वारा विभाजित करवा मां आवशे जे x प्राइम टी अने अने आ y मुलभुत रिते f छे तेथी अहीं तमारी पासे g प्राइम टी पर f प्राइम टी छे अने आ थियरम कहे छे के इंटर्वल मां क्यांक एक पोइंट हशे तेथी t is equal to c तेथी आपणने अहीं आ टेंजन्ट रेखानो आ स्लोप f प्राइम a c divided by g प्राइम सी अने हवे हूंग आ पोइंट जड़ पती टुक मां कहूंग छोंग के आजे आपणे शोंग शिख्या छिए तेथी आपणे मीन वेल्यू थियरम नी चर्चा करिये छिए जे आ fb-fi over gb- g a f' c पर f' c equal छे अने हवे g x equal x होए तो शोंग थशे तेथी g x equal x एटले के अहीं तमारी पासे आ gb a equal to b हशे अने आ जी अहीं equal to a अने g prime x फक्त एक हशे तो आ केस्ट मंग आपणे ने शों मड़े छे लाग रेंज मीन वेल्यू थियरम चे कारण के ते कंक्लूजन fb-fi over b-af prime equal c छे तेथी आ खास किस्सामा जारे आपणे g x लईये छिए ते x equal छे त्यारे आपणे लाग रेंज मीन वेल्यू थियरम मड़ छे अने जो आपणे fb equal fi मुकी ए तो आ रोल थियरम माटे आपणी पासे जे वधारानी कंडिशन छे ते equal छे तो लाग रेंज मीन वेल्यू थियरम साथे 0 थशे तेथी fb minus fi अहीं आ जत्तो 0 थई जशे अने पची आपणने f prime c मरशे ते equal 0 छे आ जनरलाइज मीन वेल्यू थियरम छे अने एक चोकस केस तरीके जो आपणे फंक्षन g x ने x equal लईये तो आपणने लाग रेंज मीन वेल्यू थियरम मरशे अने फरिथी जो आपणे बिजी कंडिशन एड करीशों के fb equal f अए छे आपणने रोल मीन वेल्यू थियरम मरशे जे f prime c छे ते 0 बराबर छे हवे आपणे आना केटलाक उदाहरणों पर जैशोंग जे पहलूं उदाहरणों पर जैशोंग के मिन वेल्यू थियरम नो उप्योग करीने आपणे बताविशोंग के आ इनेक वालिटी कोस e x minus कोस e power y a less than equal to x minus y a xy less than a equal to 0 छे तेथी पहलूं आपणे नोंदिये छिये जारे बनने समान xy होई छे त्यारे स्वाभाविक रिते आ कोस e power x minus कोस e 0 हतो औने a equal to 0 छे तेथी पची समान तामाग स्वाभावी कृते संतोशाई चे जारे X औने Y बनने समान होए तेथी जारे ते समान नहोए त्यारे आपने केस कंसीडर करीशूं अने हवे आपने ft अन्य फंक्षन ने कंसिडर करिये कोसी पावर T कारण के स्पष्ट पने आपने जोई शकीए के आपने आ कोसी पावर X माइनस कोसी पावर Y मिन वेल्यू थियर्म नो उप्योग करी साबित करवा मांगिये छिए तेथी जो आपने ift फंक्षन ने कंसिडर करिये तो आ इंटवल X Y मां कोसी पावर T इक्वल छे अने स्वाभावीक रिते आपने मानी लिद्धूं छे के X A Y इक्वल नथी अने हवे आपने आ परिणाम पर मिन वेल्यू थियर्म लागू करिये छिए आपने शुम मढशे कोसी पावर X माइनस कोसी पावर Y X माइनस Y एक्वल छे आ इंटवल ओपन इंटर्वल X Y मां थोड़ो पोईंट हशे अने आ कोशंट नी वेल्यू F प्राइम सी इक्वल हशे आ लागरेंज मीन वेल्यू थियर्म छे अने हवे आपने आ डेरिवेटिव नो अंदाज लगावीशूं कारां के आपने जे डेरिवेटिव कम्प्यूट करी शकी ए F T ते कोसी पावर T छे तेथी बनने बाजूओ absolute value लेवा थि आपने आ कोसी पावर एक्स माइनस कोसी पावर वाय मड़े चे अने आ संपूर्ण मूलिय राइट हेंड साइड लै जशे तेथी x-y absolute value अने आ f' नुन सम्पूर्ण मुल्य तेथी f' में sin-sin e power t in to e power t c y बिजुं कशूं नथी absolute value ने कारणे आपने आ, minus sin ने ध्यानमां लिदूं नथी आपनी पासे e power c sin e power c छे कारण के आ डेरिवेटी वनूं मुल्यांकन point पर, point c पर करवूं पडशे लईये छिए, तेथी c x थी y मां बदलाये छे, तेथी आपने आ x मां थी c ने y पर लई गया छिए अने अमे आनी महत्तम value लई शूंग अने 99 के c x, y open interval नूंग छे, ते मुल्बूत रिते नेगेटिव संख्या छे c 0 थी ओची छे, कारण के x अने y बनने 0 ना एक्वल करता ओचा छे अने तेथी open interval मां c 0 थी सखत ओचों हशे तेथी sin, नी स्थापना हम्मेशां एक थी करवा मां आवे छे आपनी पासे 1 थी ओच्छा प्रमाण मां sin फंक्षन छे अने e power c आ नेगेटिव आर्ग्योमेंट मांटे exponential फंक्षन हम्मेशां लेस धेन एक हशे कारण के e power 0 एक छे अने बधा मांटे नेगेटिव वेल्यू ते positive वेल्यू मांटे एक करता ओचों मुल्य ले छे ते एक करता वदु ले छे आ एक करता सखत रिते ओचों छे आ एक इक्वल करता ओचों छे तेथी अहीं आ एक्सप्रेशन अथवा आ डेरिवेटिव नी महत्तम वेल्यू बाउंडेड छे एक द्वारा सखत रिते बाउंडेड छे तेथी आपणने आ इनेक्वालिटी कोस ई पावर एक्स माइनस कोस ई पावर वाई एक्स माइनस वाई ना एबसोल्यूट वेल्यू करता ओचुं मडियूं छे जे आपणे आ परेणाम मंग साबीत करवा मांगिये छिए बीजूं उदाहरण आपने कंसिडर करिशूं के आ एफ क्लोजड इंटर्वल पर माईनस बे थी बे नूंग डिफर्णशी एबल फांक्षन छे अने एवूं के वेल्यू माईनस बे तरीके आपवा मां आवे एक एफ इक्वल छे जे बे तरीके पांच तरीके आपवा मां आवे छे अने अहीं बीजी महीती छे के एफ प्राइम एक्स एफ प्राइम एक्स आ इंटर्वल मां एक्स माइनस बे थी बे ना तमाम वेल्यू माटे एक थी बाउंडेड छे अने मिन वेल्यू थियरमनों उप्योग करीने आमें फंक्षन नूं मुल्य 0 पर शोध्वा मांगिये छिए जो आपने आ समस्या पर एक नजर नाखिये अने आपने एफ शुन्य नी वेल्यू शोध्वा मांगिये छिए तेथी आपने इंटर्वल मांग मिन वेल्यू थियरम अथवा लाग्रेंज मिन वेल्यू थियरमने माइनस बे थी 0 अने 2 थी 0 मां लागू करवानी जरूर छे अने पची आपने मेडवी शुन f 0 पर किटला कंदाज जो आपने लागरेंज मीन वेल्यू थियर्म ने माइनस बे थी 0 इंटर्वल पर लागू करिये तो आपने f 0 माइनस f माइनस द्वारा विभाजित 0 माइनस माइनस 2 करिये छिये ते एकवल छे त्यां कोई c1 एकजिस्ट हशे ओपन इंटर्वल मां माइनस 2 थी 0 तेथी आ वेल्यू ते समय डेरिवेटिव पोईंट c1 इकवल हशे हवे अहीं आ डेरिवेटिव f प्राइम c1 एक द्वारा बाउंडेड छे तेथी आपने जानिये छिये के आ f प्राइम c1 नो अंदाज हम्मेशा माइनस एक अने एक वच्चे होई छे तेथी अहीं आ एक्सप्रेशन 0 छे f-2 1 छे f 0-1 अने डिवाइडेड बाउंडेड बे f 0-1 डिवाइडेड बे एक वच्चे छे कारण के आ डेरिवेटिव इकवल छे अने डेरिवेटिव एलेस धेन इकवल टू एक थी बाउंडेड छे एबसोल्यूट वेल्यू तेथी अहीं आ एक्सप्रेशन 0-1 अने एक वच्चे छे हवे जो आपने आ बन्ने ने बन्ने बाजु बन्ने थी मल्टिप्लाई करी अथवा तो आपने अहीं आ इनेक वालिटी थी बे मल्टिप्लाई करी शकीए छिए आपने-2, f0-1 मल्षे बेनी इक्वाल के ओचा अने बची आपने आने इनेक वालिटी मान एड़ शकीए छिए तेथी आपने अहीं f0-1 अने तेना इक्वाल करता ओठा ओचा 3 मल्षे अहीं-2 प्लस एक प्लस एक प्लस एक आपने ने मल्षे आ इनई क्वालिटी मां थी आपणने ते मढशे f0 e-1 अने त्रण वच्चे छे, फरिथी जो तमें इंटवल 0 थी बे मां लागरेंज मिन वेल्यू थी अर्म नो उपियोग करो छो इंटवल 0 थी बे मां अपणने f2 माइनस f0 ओवर बे माइनस 0 मढशे ते कोई पोईंट पहलूं डेरिवेटिव c2 इकवल छे, तेथी फरिथी अहीं f2 जानितों छे के f2 पांच छे 5 माइनस f0 ओवर बे, तो आपनी पासे अहीं शूंग छे आपनी पासे f2, f2 5 तरीके अपवामा आवे छे अने माइनस आ f0 ने 2 द्वारा विभाजित करिये अने आ वेल्यू फरिथी माइनस 1 अने 1 थी बाउंडेड छे तेथी आपनने आ 1 अहीं माइनस 2 अने आ f0 माइनस 2 माइनस 5 थी इक्वाल ओचा मल्या, आ सुच्चवे छे के आ, माइनस 7 माइनस f0, छे अने आ माइनस 3 हशे तेथी जो तमें अहीं माइनस 1 थी मल्टिप्लाई करोतो इनने क्वालिटी साथ लेस धेन f0 पर बदला शे अने त्यां लेस धेन 3 हशे तेथी आ इनने क्वालिटी हवे आपने मेलविशूं के f0 एग्रेटर धेन इक्वाल टु 3 अने लेस धेन इक्वाल टु 7 आ एक जे कहे छे के तेओ f0 एग्रेटर धेन अथवा इक्वाल टु 3 छे परंतु लेस धेन इक्वाल टु 7 छे अगावनी इनेक्वालिटी कहे छे कि f 0 ls धेन अथवा equal to 3 छे तेथी अहीं आबे इनेक्वालिटी द्वारा f 0 ls धेन equal to 3 छे अने f 0 a greater धेन equal to 3 छे तेथी आपने शुंग निशकर्ष काडिशुंग कि f 0 3 थशे तेथी f 0 3 होवुं जोईये ते derivatives अने अंतीम point value आपवामा आवी हती ते जोता आपणने 0 function ना mean value थियर्म नो उप्योग करीने value मली अहीं चेल्लूं उदाहरन function f जे हवे संतुष्ट करे छे जारे derivative ए 1 over 5 minus x square छे अने f 0 e 2 छे, हवे आपणे लागरेंज मीन value थियर्म नो उप्योग f1 पर bound नो अंदाज लगावा करिये छिए आ किस्सा मांग f1 नी चोकस value शक्य न थी तेथी आपणे ओछा अने उच्छ बाउंड नो अंदाज f1 माटे करिशूं तेथी फरिथी जो आपणे interval 0 थी एक मान लागरेंज मीन value थियर्म नो उप्योग करिये कारण के आपणे एक नो अंदाज लगावा मांगिये छिए तेथी 0 थी एक पची आपणे f1 माइनस f0 डिवाइड बाई आ डिफरंस एक अनेत्रन जेनी कोई point per value ते point ना derivative समान हशे तेथी आ inequality मान थी f1 माइनस f02 छे ती f'c equal छे हवे derivative शूंग छे derivative ए 1 ओवर 5 माइनस x स्क्वेर तेथी f'c ए 1 ओवर 5 माइनस c स्क्वेर थी ए छे हवे फक्त नोंदों के अहीं c0 अने एक नी वच्चे छे आ लोर बाउंड 1 ओवर 5 माइनस c स्क्वेर मड़े छे जारे आपणे 25 सी आ c0 तरफ पहुंचे छे जेनों अर्थ ए छे के आ वेल्यू हम में शांग रेटर धेन एक ओवर 5 अने जारे सी इंटरवल मान एक आ महत्तम वेल्यू तरफ पहुंचे छे त्यारे ते किस सामागा 4 थाई जशे अने आ 5 माइनस c स्क्वेर थी वदूनों महत्तम वेल्यू एक बाई 4 हशे हवे आपने जानिये छिए के डेरिवेटीव एक थी 5 अने 1 बाई 4 नी वच्चे छे तेथी डेरिवेटीव एफ ब्राइम सी शोंग छे ते अहीं एक एक माइनस बे छे आ, साथे आपनने इनेक वालिटी मड़ी जे एफ एक माइनस बे एक बाई 5 अने एक बाई 4 नी वच्चे छे अने आज सुच्चवे छे तेथी आपने बिजी बाजु लई जई शकीये छिए अने तेने अहीं जमनी बाजु उमेरवू पडशे तेथी आ आपनने अगियार बाई 5 लेस धेन इफ एक अने जो आपने अहीं बे एड करिशूं तो आ नव बाई 4 थशे आपनने इफ एक पर अंदाज मडियो के ते अगियार बाई 5 अने नव बाई 4 वच्चे छे आ संदर्बो छे जेनों अमें अहीं उप्योग करियो हतो पिसकुनोब डिफरंशियल अने इंटिग्रल केलक्यूलस अने क्रेजिग अध्यतन एंजिनेरिंग मेथमेटिक्स तेथी आजना लेक्चर माटे कंक्लूजन के आपने सामानिय मिन वेल्यू थियरम शिख्या छिए एक विशेश केस तरीके जारे आपने आजी एक्स ने सबस्टिट्यूट करिये छिए त्यारे बिजूं फंक्षन एक्स तरीके आपने लाग्रेंज मिन वेल्यू थियरम मर्शे अने जो आपने बिजू असंप्षन लईए के एफ एफ भी इक्वल छे तो आ रोल थियरम हशे जे कहे छे के एफ प्राइम सी इक्वल शुन्य छे ठीक छे आजना लेक्चर माटे आभार